हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं परंपरा कॉमिक्स में एक और हॉरर कॉमिक्स Dayan Rani। Dayan Rani, संपादक अजय पलाहा, लेखक मीनाक्षी शर्मा, चित्रांकन विजय पंडित, सहयोग भूपेंद्र गुप्ता, सुलेख जेपी शर्मा। बहुत समय पहले की बात है, इरावती नगर के गांव में एक नरभक्षी शेर ने बड़ा आतंक मचा रखा था। आए दिन घने जंगलों से निकलकर समीप के गांव पर आक्रमण करता, भागो भागो आ गया, और अनेक लोगों को घायल करके आ बचाओ किसी को भी उठाकर ले जाता। अब तक ना जाने कितने मासूम बच्चे उस नरभक्षी शेर का शिकार बन चुके थे। बचाओ, कोई मेरे बच्चे को बचाओ। जब ये खबर महाराज त्रिभुवन सिंह के पास पहुंची तो उन्होंने शेर को मारने के लिए सैनिकों को भेजा, लेकिन वे भी उसको मारने में सफल नहीं हो सके। उल्टे कुछ सैनिक उसका शिकार हो गए। आ बचाओ, भागो, प्राण बचाओ। जब महाराज त्रिभुवन सिंह को सैनिकों के बारे में, सैनिकों के मारे जाने का पता चला तो ओ, अब उस नरभक्षी शेर का शिकार हम स्वयं करेंगे। और फिर महाराज त्रिभुवन सिंह उस नरभक्षी शेर के शिकार के लिए घने जंगलों में जा पहुंचे। बहुत देर तक जंगलों में घूमने के बाद आखिर उन्हें वह शेर दिखाई दे गया और उन्होंने अपना रथ उसके पीछे दौड़ा दिया। महाराज, वो रहा नरभक्षी शेर। सड़ाक सड़ाक। लेकिन उस नरभक्षी शेर को शिकार बनाना इतना सरल नहीं था। महाराज के बाणों की वर्षा भी उस नरभक्षी को स्पर्श नहीं कर सकी। लेकिन कब तक? एक बाण अंततः उसके शरीर में आई धसा। खच। परिणाम स्वरूप शेर तेजी से उछला और महाराज रथ से नीचे आ गिरे। नीचे गिरते ही महाराज तुरंत उठे और तलवार निकालकर प्रहार किया, लेकिन पलक झपकते ही उसने महाराज को निशस्त्र कर दिया। मौत और जिंदगी के बीच कुछ पलों का अंतर रह गया था कि तभी त्रिभुवन सिंह को अपनी कमर में बंधे खंजर का ध्यान आया और खचाक खंजर के प्रहार ने नरभक्षी को धराशायी कर दिया। उसी पल वातावरण में किसी का स्वर गूंज उठा। बहुत बहादुर व शक्तिशाली हैं आप, अकेले ही नरभक्षी शेर को मार डाला। इस नरभक्षी को मारना मेरा कर्तव्य था, लेकिन तुम कौन हो और इस घने जंगल में अकेले क्या कर रही हो? मैं भी आपकी तरह शिकार पर निकली थी, लेकिन शेर मुझे धोखा देकर भाग गया और आपने उसे मार डाला। इसका मतलब तुम भी किसी देश की राजकुमारी हो? जी हाँ, ठीक पहचाना आपने। मैं असुर लोक की राजकुमारी मातंगी हूँ। आप बहुत शक्तिशाली हैं और अति सुंदर भी। मैं आपसे विवाह करना चाहती हूँ। नहीं, ये नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि मेरा विवाह हो चुका है और मेरा एक बेटा भी है। सुनो युवक, मैं अपने पिता की इकलौती बेटी हूँ। मुझसे विवाह करोगे तो पिताश्री आपको असुर लोक का राजा बना देंगे। नहीं, मैं राजा बनना नहीं चाहता, क्योंकि मैं इरावती नगर का राजा त्रिभुवन सिंह हूँ। तुम अपने राज्य लौट जाओ। नहीं, अब मैं लौट कर नहीं जाऊँगी। आपको मुझसे विवाह करना ही होगा। यह असंभव है। और फिर मानव किसी असुर लड़की से विवाह कैसे कर सकते हैं? मैंने आपको पसंद किया है राजन, इसलिए आपको मुझसे विवाह करना पड़ेगा। महाराज अपने रथ पर सवार हुए। नहीं, मैं तुमसे विवाह नहीं कर सकता। ठहरो राजन, मेरी एक बात सुनते जाओ।
राजन, मैं भी जिस वस्तु को लेने की जिद कर लेती हूँ, फिर उसे लेकर ही रहती हूँ। यदि आपने इनकार किया तो मेरे पिता आपके राज्य पर आक्रमण करके सब कुछ नष्ट कर देंगे, आपको बंदी बना लेंगे। फिर आपको विवश होकर मुझसे विवाह करना पड़ेगा। तुम्हारे पिता मुझे प्राण दंड दे देंगे तो भी मैं विवाह नहीं करूँगा। कहकर राजा त्रिभुवन सिंह ने रथ आगे बढ़ा दिया। सड़ाक! रुक जाओ राजन, रुक जाओ, वरना आपको पछताना पड़ेगा। ओह, चला गया, लेकिन मैं भी अपनी हट पर अडिग हूँ। राजा त्रिभुवन सिंह, मैं भी देखूँगी तुम कब तक मुझसे विवाह नहीं करोगे। और फिर तेज़ी से घोड़ा दौड़ाती मातंगी असुर लोक को लौट गई। तुकुट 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 तुकुट। महारानी सुलक्षणा प्रतिदिन नगर के बाहर स्थित शिव मंदिर में पूजा करने जाती थी। अपने मन में कुछ निश्चय करके मातंगी भी उस दिन इरावती नगर पहुँची। ओह, तो ये है महाराज त्रिभुवन सिंह की रानी सुलक्षणा। सचमुच बहुत सुंदर है सुलक्षणा, शायद इसलिए महाराज मुझसे विवाह नहीं करना चाहते। रानी का रथ आगे निकल गया तो मातंगी कुछ सोचने लगी। किसी तरह महल में पहुंचकर मुझे महाराज को अपनी ओर आकर्षित करना होगा, लेकिन महारानी के रहते ये सब कैसे संभव होगा? और फिर एकाएक मातंगी के होठों पर कुटिल मुस्कान फैल गई। रानी सुलक्षणा के सामने ऐसा नाटक करूंगी कि महारानी मुझे अवश्य अपने साथ महल में ले जाएंगी, लेकिन पहले इस वृक्ष के पीछे छिपकर मुझे अपना रूप परिवर्तित कर लेना चाहिए। और जब मातंगी वृक्ष के पीछे से वापस लौटी तो उसका रूप परिवर्तित हो चुका था। फिर वह तेज तेज कदमों से शिव मंदिर की ओर चल पड़ी। उधर जैसे ही महारानी सुलक्षणा पूजा करके शिव मंदिर से बाहर निकली, महारानी जी मेरी रक्षा करो, रक्षा करो, मुझे गुंडों से बचाओ। क्या बात है, कहाँ है गुंडे? वो वो गुंडे मेरे पीछे आ रहे हैं, उन्होंने मेरी बूढ़ी माँ को मार डाला, अब वो मुझे उठाकर ले जाना चाहते हैं, मुझे बचा लो महारानी जी। अब तुम निश्चिंत हो जाओ, वह गुंडे यहाँ नहीं आ सकते। लेकिन अब मैं कहाँ जाऊँगी महारानी जी, मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है। हम तुम्हें अपने साथ महल में ले चलेंगे, चलोगे हमारे साथ? हाँ हाँ महारानी जी, आपकी सेवा करके मैं अपने को बहुत भाग्यवान समझूंगी। और इस प्रकार मातंगी महारानी सुलक्षणा के साथ महल में पहुंच गई। अब देखती हूँ राजा त्रिभुवन सिंह मुझसे विवाह कैसे नहीं करता। कुछ ही दिनों में अपने काम काज से मातंगी ने महारानी सुलक्षणा का मन मोह लिया। अरे बस बस, अब अधिक श्रृंगार ना कर, इतना ही श्रृंगार बहुत है। नहीं महारानी जी, मैं तो आपका इतना श्रृंगार करूंगी कि महाराज आपको मंत्रमुग्ध देखते रह जाएंगे। लेकिन अभी रानी सुलक्षणा कोई उत्तर दे पाती कि महाराज त्रिभुवन सिंह ने उस कक्ष में प्रवेश किया। आज तो बहुत श्रृंगार किया जा रहा है सुलक्षणा, कहीं बाहर जाने का इरादा है क्या? नहीं तो महाराज, ये मेरी नई दासी मानती ही नहीं और प्रतिदिन मेरा श्रृंगार कर देती है। नई दासी? क्या नाम है इसका? माधुरी। सचमुच माधुरी है तुम्हारी दासी? मातंगी ने महारानी को अपना नाम माधुरी बताया था। अच्छा सुलक्षणा, तुम अपना श्रृंगार कराओ, मैं अपने कक्ष में जाता हूँ। महाराज त्रिभुवन सिंह उस कक्ष से बाहर निकल गए। और फिर एक रात ये लो बेटे, हाथी, ये घोड़ा। महारानी जी, महाराज के लिए दूध लाई हूँ। नहीं नहीं। अरे देखो ना माधुरी, ये अनुराग मुझे छोड़ ही नहीं रहा। तो महाराज के शयन कक्ष में दूध दे आओ। लेकिन महारानी जी, प्रतिदिन तो आप दूध ले जाती हैं। अब देखो ना, ये मुझे छोड़ ही नहीं रहा है, आज तुम दे आओ। मातंगी महाराज के शयन कक्ष में पहुँची। रानी जी ने दूध भेजा है। महारानी ने तुम्हें भेजा है, वह स्वयं क्यों नहीं आई? लेकिन मातंगी कोई उत्तर देती कि महाराज ने स्वयं कहा, ठीक है, तुम दूध को वहाँ रखकर चली जाओ। त्रिभुवन के व्यवहार ने मातंगी को निराश कर दिया। ओह, ये तो मेरे रूप सौंदर्य से आकर्षित ही नहीं हो रहा। मनी मन परेशान होता कि मातंगी वहाँ से लौट आई। वहाँ से लौटते हुए वह सोच रही थी, महाराज को अपने जाल में फंसाने के लिए अब मुझे कोई नई तरकीब सोचनी पड़ेगी। और फिर उसे जल्दी एक अवसर मिल गया। माधुरी, तुम अनुराग की देखभाल करना, मैं गंगा स्नान के लिए जा रही हूँ। आप चिंता न करें महारानी जी, मैं अनुराग के पास ही रहूँगी। महारानी सुलक्षणा के वहाँ से जाते ही उसके मस्तिष्क में षड्यंत्र के बीज अंकुरित होने लगे। रानी के जीवित रहते राजा कभी मुझसे विवाह नहीं करेगा, इसलिए मुझे कुछ करना पड़ेगा, लेकिन क्या करूँ? तभी उसके मस्तिष्क में एक विचार बिजली की तरह कौंधा और वह खुशी से झूम उठी। अब महारानी जीवित नहीं रहेगी। आज का गंगा स्नान उसका अंतिम स्नान होगा। अगले ही पल वह अपने रथ पर सवार होकर तेजी से गंगा नदी की ओर बढ़ चली। शीघ्र ही नदी के निकट पहुंचकर उसने अपना रथ छुपाया और किनारे की ओर बढ़ गई। नदी किनारे पहुंचकर उसने देखा, अगले ही पल उसने अपना रूप परिवर्तित किया और नदी में कूद महारानी की ओर बढ़ी। एक राक्षसी को अपनी ओर बढ़ते देख दासियाँ चीख उठी, राक्षसी राक्षसी, बचाओ, भागो भागो। चीख पुकार सुनते ही रानी के साथ आए अंगरक्षक नदी में कूद पड़े और हमारा है महारानी जी। राक्षसी की ओर भाले फेंके गए, लेकिन आ, आए, बचाओ महारानी जी, भागो भागो। अपने सैनिकों को मरता देख महारानी नदी से निकलकर अपने रथ की ओर दौड़ी, आ बचाओ। लेकिन जैसे ही उन्होंने अपने रथ पर सवार होकर उसे दौड़ाना चाहा, ओ ये रथ क्यों नहीं चल रहा, कहीं राक्षसी ने। फिर जैसे ही महारानी ने पीछे की ओर देखा, नहीं, अगले ही पल आ बचाओ। फिर महारानी के नीचे गिरते ही राक्षसी उसकी ओर झपटी, नहीं मुझे मत मारो। हा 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 हा। लेकिन राक्षसी ने झपट कर महारानी को पकड़ लिया और नहीं, पलक झपकते ही उसे मौत के घाट उतार दिया। तत्पश्चात महारानी की लाश को नदी में फेंक कर मातंगी वहां से लौट चली। उधर जब दासियों ने महल में पहुंचकर महारान महाराज को राक्षसी के बारे में बताया, नहीं ऐसा नहीं हो सकता, हम सुलक्षणा के बिना जीवित नहीं कैसे रहेंगे। मंत्री जी, सेनापति को सूचित करो, हम अभी वहां जाकर उस राक्षसी का अंत अपने हाथों से करेंगे। जो आज्ञा महाराज। कुछ देर बाद नदी किनारे पहुंचकर दूर दूर तक जंगल में राक्षसी की तलाश की गई, लेकिन उसका कहीं कुछ भी पता नहीं चला।
ओह, उसे इतनी दूर दूर तक तलाश किया, लेकिन कहीं उसकी परछाई भी नहीं दिखाई पड़ी। महाराज, अवश्य वह राक्षसी यहाँ से भागकर कहीं दूर चली गई है। कुछ सैनिकों की लाशें तो मिली हैं, लेकिन महारानी की लाश हमें कहीं नज़र नहीं आई। महाराज, संभव है राक्षसी ने उनके शव को नदी में फेंक दिया हो। ओह, हम उस राक्षसी को बहुत बुरी मौत देंगे सेनापति। उस राक्षसी को दूर दूर तक ढूंढा जाए। सेनापति को आदेश देकर त्रिभुवन सिंह नगर की ओर लौट लौट चले। नगर की ओर लौटते हुए त्रिभुवन सिंह किसी के रोने का स्वर सुनकर चौंक पड़े। अरे, इस घने जंगल में ये कौन रो रहा है? कहीं ये महारानी के स्वर तो नहीं है? हो सकता है महाराज, हमें चलकर देखना चाहिए। रुदन की दिशा में चलते हुए वे सब एक घने पेड़ के पास पहुँचे। कौन हो तुम युवती? और घने जंगल में अकेली यहाँ बैठी क्यों रो रही हो? युवती ने सिर ऊपर उठाया। महाराज, मेरे माता पिता को एक राक्षसी ने मार डाला। मैं अनाथ हो गई। अब मैं कहाँ जाऊँ? बहुत सुंदर है। तुम्हें कहीं जाने की ज़रूरत नहीं, तुम हमारे साथ चलोगी। राज्य की ओर से तुम्हें जीवन निर्वाह के लिए धन दिया जाएगा। वह सुंदर युवती महाराज के साथ चल पड़ी। महल में पहुंचकर, मंत्री जी, रानी सुलक्षणा का कुछ पता नहीं चला, लेकिन यह अनाथ युवती जंगल में मिल गई। इस युवती के माता पिता को भी उस राक्षसी ने मार डाला है। अब यह महल में ही रहेगी। इसके यहाँ रहने का प्रबंध करा दिया जाए मंत्री जी। जी बहुत अच्छा, मैं अभी सब प्रबंध करा देता हूँ। महाराज के भीतर चले जाने के बाद तुम मेरे साथ चलो। ठीक है। महल में रहते हुए उस युवती को कुछ ही दिन हुए थे कि एक दिन, महाराज देखिए, नंदिनी ने कुछ ही दिनों में अनुराग को अपने साथ कितना हिला मिला लिया है। हाँ मंत्री जी, ये हम भी देख रहे हैं। नंदिनी ने सचमुच अनुराग के लिए सुरक्षण की कमी पूरी कर दी है। महाराज, नंदिनी तो सचमुच अनुराग को माँ की तरह पाल रही है। देखिए कितना प्यार करती है अनुराग से। सचमुच नंदिनी देवी है। आओ मंत्री जी, अपने कक्ष में चलते हैं, आपसे कुछ विचार विमर्श करना है। कक्ष में पहुंचकर, महाराज आप क्षमा करें, आपसे पहले मैं एक बात कहूँ। कहिए मंत्री जी। महाराज, नंदिनी कब तक ऐसे महल में रह सकेगी? आखिर एक दिन तो उसे महल छोड़कर जाना ही होगा। हाँ, उसे जाना तो पड़ेगा ही, लेकिन महाराज आप चाहें तो नंदिनी को जाने से रोक सकते हैं। वह कैसे मंत्री जी? महाराज, नंदिनी सुंदर है, अनुराग से प्यार भी करती है, फिर क्यों ना आप उससे विवाह कर लें? मंत्री जी, महाराज त्रिभुवन ने चौंक कर मंत्री की ओर देखा और फिर उनके होठों पर मधुर मुस्कान बिखर गई। आपने ठीक कहा मंत्री जी, हम अपने लिए तो कभी विवाह नहीं करते, लेकिन अपने बेटे अनुराग की देखभाल के लिए नंदिनी से विवाह करने के लिए तैयार हैं। सच महाराज, मैं आज ही विवाह की घोषणा करा देता हूँ। कुछ दिनों बाद बहुत धूमधाम से महाराज का विवाह नंदिनी से हो गया। विवाह के कई वर्ष पश्चात नंदिनी ने एक पुत्र को जन्म दिया। सच, आज हम बहुत खुश हैं नंदिनी, तुमने इरावती नगर को दूसरा राजकुमार दिया है। फिर समय बड़ी तेजी से बीता और दोनों राज दोनों राजकुमार बड़े होते गए और अपने कुल गुरु से शस्त्र विद्या सीखने लगे। शाबाश अनुराग, अब तुम रणजीत के प्रहार को रोकोगे। टन।
शीघ्र ही दोनों शस्त्र विद्या में निपुण हो गए। राजकुमार अनुराग अपने पिता की तरह बुद्धिमान, गंभीर प्रवृत्ति का था, लेकिन रणजीत उसके विपरीत दुष्ट प्रवृत्ति का। वह राज्य के लोगों पर बहुत जुल्म ढाता था। भागो भागो, बचो, नहीं! सड़क पर चलने वाले लोगों को रथ से कुचल डालता था। आ, मर गया। अरे उफ, बेचारा बूढ़ा। राजकुमार रणजीत ने मारा है। राजकुमार की दुष्टता बढ़ती जा रही है। महाराज से शिकायत करूँ? एक दिन राजकुमार रणजीत अपने रथ पर सवार समीप के एक गाँव में घूमने निकला तो वाह सुंदरियां, आज की रात रंगीन करने के लिए उनमें से एक को उठाकर ले चलता हूँ। अगले ही पल, आ हाय, आ उफ, बचाओ। राजकुमार, आपको किसी के घायल हो जाने की कोई चिंता नहीं है। घायल की चिंता जब तुम कर रही हो तो हम क्यों चिंता करें? कहने के साथ ही रणजीत ने आगे बढ़कर उसका हाथ पकड़ लिया। तुम्हारे हाथ बहुत सुंदर है, इस घायल को उठाकर अपने हाथ गंदे ना करो। राजकुमार, छोड़ दो मेरा हाथ, छोड़ दो, छोड़ दो। रणजीत जब किसी का हाथ पकड़ लेता है तो फिर कभी नहीं छोड़ता। नहीं नहीं, तुम्हें हमारे साथ चलना ही होगा सुंदरी, चलो। बचाओ, आ, छोड़ो। लड़की की चीख पुकार सुनकर वहां गांव के लोग जमा हो गए। लड़की को छोड़ो, हम तुम्हें नहीं जाने देंगे। राजकुमार, लड़की को छोड़ दो। अंततः मारो मारो, रुक जाओ, तुम सब बेमौत मारे जाओगे, रुक जाओ, तुम्हें पछताना पड़ेगा, पूरे गांव को जलाकर राख कर दूंगा, कोई नहीं बचेगा। जब गांव के लोगों ने रणजीत के कुकृत्य की शिकायत महाराज त्रिभुवन से की, रणजीत की इस दुष्टता के लिए हम क्षमा चाहते हैं, हम रणजीत को अवश्य दंड देंगे, आप निर्भय होकर जा सकते हैं। महाराज की जय हो। लोग आश्वासन पाकर लौट गए। महाराज ने नंदिनी से शिकायत की, नंदिनी, हम रणजीत की हर दुष्टता को तुम्हारे कहने से क्षमा करते रहे, लेकिन अब क्षमा नहीं करेंगे। रणजीत अभी नासमझ है, फिर ऐसी शरारतें तो राजकुमार किया ही करते हैं। नहीं, हम उसकी दुष्टता और सहन नहीं कर सकते, उसे दंड अवश्य मिलेगा। और सुनो नंदिनी, हमने निर्णय किया है कि अब सिंहासन राजकुमार अनुराग को सौंप दें। हम जल्दी अनुराग को राजा बनाने की घोषणा कर देंगे। लेकिन महाराज, रणजीत का क्या होगा? अपने पिताश्री का निर्णय सुनकर रणजीत विचलित हो उठा। नहीं, मैं अनुराग को कभी राजा नहीं बनने दूंगा, मैं विरोध करूंगा। तब भी पिताजी पिताश्री ना माने तो मनी मन आगे की कल्पना करता रणजीत वहां से चला गया। उसी रात राजकुमार अनुराग के शयन कक्ष में एक काले साये ने खिड़की से प्रवेश किया और उसके समीप पहुंच तलवार से वार किया, लेकिन अचानक करवट बदल जाने के कारण अनुराग बच गया और खट प्रहार से उत्पन्न हुई आहट से उसकी आंख खुल गई। अगले ही पल उसे खतरा भापते देर न लगी और उसने अपने सिरहाने रखी सुराही उठाकर साए पर खींच मारी। ठाक ओ! फिर पलक झपकते ही अनुराग तलवार उठाकर साए पर झपटा। खन खनाक! काले साए ने भी भरपूर शक्ति का प्रदर्शन किया, लेकिन अनुराग के एक भरपूर प्रहार ने काले साए को बेनकाब कर दिया। तुम राजकुमार रणजीत, मैं तुम्हें कभी राजा नहीं बनने दूंगा। तभी कुछ सैनिकों के साथ त्रिभुवन और नंदिनी भी वहां पहुंच गए। बंदी बना लो इस दुष्ट को, इसने अनुराग को मारने की कोशिश की है, हम इसे कठोर दंड देंगे। महाराज, इसे क्षमा कर दीजिए। रणजीत को बंदी गृह में डाल दिया गया। नंदिनी ने उसे मुक्त कराने की बहुत कोशिश की।
उसे छोड़ दीजिए महाराज, अब वह ऐसी गलती कभी नहीं करेगा। उसे क्षमा कर दीजिए। नहीं, हम उसे क्षमा नहीं करेंगे। महाराज के निर्णय से निराश हो नंदिनी ने मनी मन कोई निर्णय किया और वहाँ से चली गई। अगली रात, मेरा बेटा रणजीत बंदी गृह में रहे और अनुराग राजा बन जाए? नहीं, ऐसा कभी नहीं होगा। वर्षों से जिस रहस्य को मैंने अपने मन में छिपाई रही, अब उस रहस्य को प्रकट करने का समय आ गया है। अपने बेटे रणजीत को बंदी गृह से मुक्त कराने के लिए मैं राक्षसी बनूँगी। अगले पल, हा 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 हा। फिर वह बंदी गृह में पहुँची और मारो मारो, राक्षसी को मारो, बचाओ बचाओ, खटाक, भागो भागो। नहीं नहीं, मुझे मत मारो। मैं तुम्हें मारने नहीं, बल्कि इस बंदी गृह से मुक्त कराने आई हूँ। तुम तुम, मैं तुम्हारी माँ हूँ बेटे। आज तक ये रहस्य मैंने किसी को नहीं बताया था। चलो मेरे साथ भाग चलो। मातंगी रणजीत के साथ असुर लोक पहुँची। मातंगी, तुम इतने वर्षों तक कहाँ छिपी हुई थी? पिताश्री, ये मेरा बेटा है रणजीत। और फिर मातंगी अपने पिता को सारी कहानी सुनाती चली गई। पूरी कहानी सुनकर असुरराज ने कहा, तुम चिंता मत करो बेटी, हम कल ही इरावती नगर पर आक्रमण करेंगे, रणजीत को वहाँ का राजा बना देंगे। अगले दिन असुरराज ने अपनी राक्षस सेना के साथ इरावती नगर पर आक्रमण कर दिया। आक्रमण! मारो मारो, आ मरा। इरावती नगर के सैनिक बहुत वीरता से लड़े, लेकिन भयंकर राक्षसों से कब तक युद्ध कर सकते थे? खचाक, आ मरा। अंततः राक्षसों ने महाराज त्रिभुवन सिंह को बंदी बना लिया। अनुराग को भी बंदी बना लिया जाता, लेकिन वह अवसर पाकर भाग निकला। पिताश्री बंदी बना लिए गए। युद्ध में हमारी पराजय निश्चित है, इसलिए मुझे भाग निकलना चाहिए। असुरराज ने विजय की घोषणा की। हा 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 हा, हम जीत गए। युद्ध बंद करो और महल में चलो। और फिर बहुत धूमधाम से रणजीत को इरावती नगर का राजा बनाया गया। राजा रणजीत सिंह की जय। मातंगी बंदी गृह में त्रिभुवन सिंह के पास पहुंची। अपने बेटे रणजीत के राजा बन जाने की खुशी में तुम्हारे लिए मिष्ठान लाई हूँ। ले जाओ ये मिष्ठान, तुम्हारे स्पर्श की कोई वस्तु खाना भी मेरे लिए पाप है। तुम कहो तो मैं तुम्हें बंदी गृह से मुक्त करा सकती हूँ। तुम्हारे साथ रहने से अच्छा है कि मैं बंदी गृह में रहूँ। तुमने रूप परिवर्तित करके मेरे साथ विश्वासघात किया मातंगी, तुम्हें इस कृत्य का दंड अवश्य मिलेगा। <laughs> मुझे दंड देने की बात कहते हो महाराज, मेरे आदेश पर रणजीत तुम्हें प्राण दंड भी दे सकता है। चली जाओ यहाँ से, मैं तुम्हारी सूरत भी नहीं देखना चाहता। जा रही हूँ राजा, लेकिन इतना याद रखना, मैं तुम्हें इस बंदी गृह से मुक्त भी करा सकती हूँ। कहकर मातंगी महल में लौट गई। उधर युद्ध स्थल से भागकर अनुराग एक घने जंगल में पहुंचा। ओह, ये मुसीबत कहाँ से आ गई? जंगली हाथी तीव्र गति से अनुराग को अनुराग की ओर दौड़ा। इस जंगली हाथी से किसी तरह प्राण बचाने होंगे। हाथी से बचने के लिए अनुराग ने विपरीत दिशा में घोड़ा दौड़ा दिया, लेकिन अनुराग अधिक दूर तक नहीं भाग सका। आह! पलक झपकते ही हाथी ने घोड़े का प्राणांत कर दिया। ओह! घोड़े को मार जंगली हाथी ने फिर अनुराग का पीछा किया।
ओह, ये तो मेरा पीछे ही नहीं छोड़ रहा। एक बार फिर भयंकर मौत अनुराग की आँखों के सामने नाच उठी। आ, बचाओ! उसी पल, ठहरो गजराज। महर्षि के संकेत पर गजराज पीछे हट गया। महर्षि अनुराग को उठाकर अपने आश्रम में ले आए। वस्त्रों से कोई राजकुमार लगते हो? अकेले इस घने जंगल में क्यों आए हो? महर्षि के पूछने पर अनुराग उन्हें अपनी कहानी सुनाता चला गया। उसकी कहानी सुनकर महर्षि ने कहा, वत्स, बहुत दिनों से मुझे भी मातंगी की तलाश थी। उसने कई वर्ष पहले मुझे भी बहुत हानि पहुंचाई थी। वर्षों तक घोर तपस्या करके मैंने ये दिव्य शक्ति त्रिशूल प्राप्त किया है। इस त्रिशूल से पलक झपकते ही राक्षसों का विनाश हो जाएगा। महर्षि ने, महर्षि से वह दिव्य शक्ति त्रिशूल लेकर अनुराग इरावती नगर की ओर चल दिया। इरावती नगर पहुंचकर उसने राक्षसों पर आक्रमण कर दिया। शू साय साय। पलक झपकते अनुराग ने राक्षसों को जलाकर मार डाला। ओ बचाओ ओ। फिर महल में पहुंचकर अनुराग ने असुर राज को भी मार डाला। ओ बचाओ। दिव्य शक्ति त्रिशूल ने रणजीत का भी अंत किया। आई खचाक। और फिर मातंगी भी अनुराग के हाथों बच ना सकी। नहीं नहीं। अनुराग ने अपने पिता को बंदी गृह से मुक्त किया तो महाराज त्रिभुवन सिंह ने बहुत धूमधाम से अनुराग को सिंहासन पर बैठा दिया। महाराज अनुराग की जय। समाप्त। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं परंपरा कॉमिक्स की किसी अगली कॉमिक्स में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।